हेलो दोस्तों, कैसे हो? मैं हूं अश्विन और स्वागत है आप सबका Hindi chess videos में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम FIDE Grandprix जो चल रहा है सेकंड लेग, उसके फर्स्ट राउंड की Harikrishna जी की गेम देखेंगे। एक गेम में उनके ओपोनेंट थे Nikita Vitiugov, जहां पे Harikrishna जी के White पीसेस थे और उन्होंने गेम की शुरुआत की ई फोर से। एंड now Nikita ने खेला C five Sicilian defence, knight to F three, E six. So ये जाना जाता है दोस्तों लाइक सिसिलियन फ्रेंच। यहाँ पे D four open Sicilian, C takes d four, knight captures d four, knight f six, knight c three, knight c six, queen to d three, and now d five, e captures on d five, and now knight b four. So black जो है वो बाद में नाइट से पॉन को जो है कैप्चर करना चाहता है यहाँ पे। And now queen to g three, bishop to c five. So threat है bishop captures on d four की, और वहाँ पे अगर आप उसको सपोर्ट भी करते हो then also bishop captures d four, because उसके बाद जो है knight takes c two possible है। सो यहाँ पे खेला गया a three. So in case bishop captures अगर जो है वो डी फोर आता है then pawn takes on b four खेला जा सकता है। यहाँ पर अब खेला गया knight b captures on d five, now bishop to b five check, and इस पोजीशन में दोस्तों किंग टू एफ एट खेला गया। बट यहाँ पे एक वेरिएशन है, बिशप टू डी सेवन आता है तो क्या हो सकता है, then knight captures on d five, and अगर आप जो है नाइट से मारते हो तो यहाँ पे जो है जी सेवन जा रहा है, क्योंकि बाद में रुक जी एट पॉसिबल नहीं होता है। सो, यहाँ पे e captures on d five and after bishop captures d seven, queen takes on d seven, queen e three check, और यहाँ पे जो है क्वीन एक्सचेंज हो जाएगी। और उसके बाद दोस्तों आप देख सकते हो कि White जो है वो ब्लैक के आइसोलेटेड पॉन के सामने खेल सकता है। बट एनीवेज ये गेम जो है अभी भी तीनों रिजल्ट के लिए ओपन है। So bishop to b five check के बाद हमारे गेम में खेला गया king to f eight, and now knight d to e two, bishop to d seven, now bishop captures d seven, queen captures on d seven and knight takes on d five खेला गया। और ये जो है मिस्टेक ऑफ द गेम है। सो यहाँ पे अब आप जो है वीडियो को पॉज कीजिए और सोचिए किस तरह से ब्लैक जो है विनिंग पोजीशन अचीव कर सकता है। इस ये जो है मूव नंबर थर्टीन है। यहाँ पे queen takes on d seven के बाद White के लिए जरूरी था कि वो जो है शॉर्ट कैसल करे, और ये गेम जो है बाद में तीनों रिजल्ट के लिए ओपन है। But knight captures d five काफ़ी बड़ी मिस्टेक, यहाँ पे Nikita ने उसको एक्सप्लॉइट किया विथ नाइट टू ई फोर। ना सिर्फ क्वीन पे अटैक है बट अब जो है बिशप कैप्चर्स एफ टू आ रहा है, then जो है pawn captures on d five. So आपका नाइट एंड बिशप दोनों मिलके जो है White के किंग पे जो है अटैक कर रहे हैं। दूसरी ओर जैसे ये पॉन गायब होगा क्वीन जो है एफ फाइव पे आ सकती है। यहाँ पे क्वीन टू बी थ्री खेला गया, जबकि वहाँ पे क्वीन डी थ्री जो है वो सजेशन दिया गया है। बट एनीवेज गेम में खेला गया queen to b three and now bishop captures f two check, king to f one, क्योंकि अगर आप डी वन पे जाते हो तो उसी लाइन में दोस्तों जो है क्वीन रखा हुआ है, वो लाइन काफ़ी जल्दी ओपन हो जाएगी। सो यहाँ पे अब आया pawn takes on D five. आपको उस क्वीन बोर्ड पे रखना है क्योंकि वाइट का किंग जो है वो ज़्यादा वीक है। और इस पोजीशन में बिशप एफ फोर जो है वो रिकमेंडेशन है, बट गेम में खेला गया यहाँ पे bishop to E three. But दोस्तों वैसे फिर भी जो है गेम तो हाथ में से निकल ही गई है यहाँ पे। आ, इस पोजीशन में ब्लैक ने खेला queen to F five. So bishop captures on E three जो है वो डिस्कवर चेक की थ्रेट है। अब आया knight to D four, queen पे अटैक है, queen F six and now line को जो है सीज किया with knight to F three. But now bishop captures on E three, queen captures on E three and now queen takes on B two. So ये दोस्तों सेकंड पॉन है और यहाँ पे रुक टू ई वन खेला गया और ये थर्ड पॉन जो है वो चला गया। बट से आप जो है रुक सी वन करके इस पॉन को सेव करने की ट्राई करते हो, then rook C eight, again उस पॉन पे attack and after knight to E one यहाँ पे जो है एच फाइव और ब्लैक जो है अपना रुक भी काफ़ी जल्दी गेम में ला सकता है। और दूसरी ओर दोस्तों आप अगर यहाँ पे कुछ नाइट टू डी थ्री वगैरह खेलते हो देन जो है queen captures A three even possible है। सो आप देख सकते हो कि दो पॉन जो है ऑलरेडी यहाँ पे जो है वो वाइट डाउन वाइट डाउन है और वाइट की गेम में जो है कुछ रखा नहीं है क्योंकि उसका किंग जो है वो भी काफ़ी वीक है। So queen takes on B two के बाद okay rook E one and now queen captures on C two. So ये है third pawn loss and now king to G one, queen to C five. Of course queen exchanges हो जाती है, देन यहाँ पे जो है क्लियरली uh, जो है ब्लैक विनिंग है। सो यहाँ पे Harikrishna जी ने नाइट टू डी फोर खेला और क्वीन एक्सचेंजेस जो है अवॉइड किए, but now rook to C eight, H four and now H five, king H two, rook को कनेक्ट करने की ट्राई, बट दोस्तों देन जो है यहाँ पे queen to D six check आया और इस पोजीशन में जो है वो Harikrishna जी ने रेजिग्नेशन दे दिया। रीज़न ये है कि अगर आप जी थ्री खेलते हो तो रुक सी थ्री आ रहा है, वैसे भी आप तीन पॉइंट डाउन हो, एक और पॉइंट जाएगा, जी थ्री भी शायद जा सकता है। सो गेम जो है वो टोटली लॉस थी। सो इसीलिए इस पर्टिकुलर पोजीशन में जो है Harikrishna जी ने रेजिग्नेशन दे दिया। सो दोस्तों कैसी लगी आपको ये गेम और आज का ये वीडियो? आई होप वीडियो और ये गेम दोनों ही आपको काफ़ी पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक दीजिए और अपनी कमेंट देना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद, जय हिंद, बाय बाय।